नमस्कार, मैं हूं raunak Screenwala चैनल पर आपका स्वागत है। बउआ भाई क्या हाल चाल?
भाई साहब satyaprem ki katha देख डाली हमने।
कैसी लगी? कुछ अच्छा है फिल्म में या नहीं?
देखो इस फिल्म में उतने अच्छे पॉइंट्स हैं जितने आदि पुरुष में बुरे पॉइंट्स थे।
क्या क्या बात है बउआ,
बिना बात को घुमाए बिना सोचे सीधे सीधे देखो सच बोलने से पहले सोचने का क्या है बताओ।
सच बोल दिया तुमने। ओह क्या बात है। वैसे सच बोलने से पहले सोचने का क्या, ये एक इंपॉर्टेंट डायलॉग है इस फिल्म का और एक इंपॉर्टेंट मैसेज भी है इस फिल्म में।
मतलब?
अरे मतलब क्या पूछ रहे, तूने तो देख ही ली है। खैर उस पे आने से पहले, यानी उस मैसेज पर आने से पहले फिल्म की कहानी के बारे में बात कर लेते हैं। अहमदाबाद की एक फैमिली है, पापा गजराज राव उर्फ
पंचायती काका, माता जी हैं सुप्रिया जी, बाकी कार्तिक सत्यप्रेम उर्फ सत्तू बेरोजगार लड़का है और लड़की चाहिए शादी के लिए।
कियारा उर्फ कथा एक ग्रेसफुल आर्टिस्ट है, सत्तू को वो पसंद है। सत्तू कथा जी को पटाने की कोशिश करते हैं, लेकिन कथा का है एक बॉयफ्रेंड।
पर आगे चल के उसका बॉयफ्रेंड से ब्रेकअप हो जाता है और वो सुसाइड करने की कोशिश करती है, लेकिन अपना हीरो कार्तिक कथा जी को बचा लेता है।
कथा के पेरेंट्स को सत्तू पसंद आ जाता है, लेकिन कथा यानी कियारा रेजिस्ट करती है, पर पेरेंट्स के दबाव में वो उससे शादी कर लेती है।
बोले तो सत्तू की अर्धांगिनी बन जाती है, लेकिन मन से वो सत्तू को कभी एक्सेप्ट नहीं कर पाती।
पर क्यों? यहीं आता है एक ट्विस्ट, फिर एक और ट्विस्ट और फिर उसके बाद एक और ट्विस्ट।
लेकिन ये सारे ट्विस्ट कहानी को आगे कैसे ले जाते हैं और क्या ये ट्विस्ट्स कहानी की वैल्यू को बढ़ाते हैं, ये जब आप देखेंगे तो पता चलेगा।
यहां हम कोई स्पॉइलर नहीं देना चाहते। अब बात करते हैं फिल्म के अच्छे पॉइंट्स की। तो जैसा कि शुरू में हमने कहा, इस फिल्म में उतने अच्छे पॉइंट्स हैं जितने आदि पुरुष में बुरे पॉइंट्स थे। यानी स्टोरी, एग्जीक्यूशन, ह्यूमर, इमोशन, एक स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट पर एक स्ट्रॉन्ग मैसेज, फिल्म का म्यूजिक, डायलॉग्स, हर चीज कड़क, एक नंबर।
बहुत ही बढ़िया।
शुरुआत हल्की फुल्की कॉमेडी से होती है, बढ़िया पंचेज आते हैं। मतलब जब पप्पा गजराज जी हों और माता सुप्रिया जी, तो आपको ह्यूमर और पंचेज की कमी थोड़ी ना होगी भैया।
वहीं कार्तिक उर्फ सत्तू भैया भी ह्यूमर में अपनी टाइमिंग का मसाला ऐड करते हैं।
राजपाल यादव जी भी हैं फिल्म में, उतना इंपॉर्टेंट रोल नहीं है, दो चार बार आते हैं पर ठीक ठाक ही है।
बाकी गुजराती में डायलॉग सुनकर आपको अच्छा लगेगा, बिल्कुल अटपटा नहीं लगेगा, स्पेशली कार्तिक और कियारा के मुंह से।
गाने भी फिल्म में कई सारे हैं, लेकिन जब भी आते हैं रंग जमा देते हैं, मजा आता है सुन के। मेरा फेवरेट आज के बाद।
उसके अलावा विशाल मिश्रा की शानदार आवाज में नसीब, ये गाना भी अमेजिंग है।
और पसूड़ी, पसूड़ी के बारे में नहीं बोला तूने? हेलो। इसके अलावा कई सारे ऐसे सीन्स हैं और पंचेस हैं जिनकी टाइमिंग बड़ी अच्छी है। एक आध दो का जिक्र यहां करना चाहूंगा, जब गजराज जी व्हाट द बोलते बोलते रुक गए, व्हाट द <laughs> देखोगे तो समझ में आ जाएगा।
बाकी एक में कार्तिक का भी डायलॉग है, ये तो वही बात हो गई कि आगरा गए और ताजमहल नहीं देखा, दिल्ली गए और गाली नहीं खाई।
अच्छा, दिल्ली वालों को यहां भी लपेट लिया बेन स्टोक्स।
हाँ, इसीलिए लपेटा है बेन स्टोक्स।
सॉरी।
बाकी एक्टिंग की बात करें तो सारे लोग जबरदस्त हैं, लेकिन जो पूरे फिल्म पे छाई रही वो थी कियारा। उफ, फैंटास्टिक एक्टर। हाल ही में मैं जितने भी एक्टर्स से मिला हूं उनमें सबसे मैच्योर और इंटेलिजेंट अगर मेरे को कोई लगा वो थी कियारा। क्या स्क्रीन प्रेजेंस है, क्या टाइमिंग है, क्या डायलॉग डिलीवरी है, एकदम ग्रेसफुल, फैंटास्टिक, सौ में सौ,
सुपर्ब एक्टिंग। और कार्तिक भैया के बारे में बताइए।
ओ तो बॉर्न हीरो है ब्रो।
यहां भी कार्तिक छा गया और खा गया। जहां कॉमेडी की बात होती है कॉमेडी कर लेते हैं, जहां इमोशन में कन्वर्ट होना होता है वहां इमोशनल हो जाते हैं, जहां ड्रामा दिखाना है वहां ड्रामा, सब जगह अव्वल एक नंबर।
लेकिन एक्टिंग, ह्यूमर और म्यूजिक के अलावा फिल्म का सबसे स्ट्रांग पॉइंट है वो मैसेज।
जो फिल्म देखोगे तो आपको पता लगेगा कि मैसेज क्या है और क्यों वो इंपॉर्टेंट है। वो मैसेज ये बताता है कि आपके अपनों का, चाहे वो आपका पति हो या आपका परिवार, उनका सपोर्टिव होना, अंडरस्टैंडिंग होना कितना जरूरी है। क्योंकि अगर आपके अपने आप के साथ रहेंगे ना तो आप किसी भी बुरे वक्त या बुरे सपने से बाहर आ सकते हैं, क्योंकि आपकी फैमिली ही है जो आपकी असली ताकत है। इस फिल्म में वो क्लियरली दिखाया गया है और बड़े अच्छे से दिखाया गया है। लेकिन साथ में आपको खुद भी स्ट्रांग होना पड़ेगा और गलत के खिलाफ बिना डरे कमजोर हुए आवाज उठानी होगी। इसी से मिलता जुलता एक डायलॉग भी है जहां पर कार्तिक कियारा से बोलते हैं कि अपनी लाइफ का हीरो खुद बनना पड़ेगा। फैंटास्टिक, क्या टाइमिंग है।
देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा मैं किसकी बात कर रहा हूं। बाकी इन शॉर्ट फिल्म जबरदस्त है, देखने लायक है। इसकी ज्यादा प्रमोशन नहीं हुई है, लेकिन वर्ड ऑफ माउथ से ये फिल्म चलेगी नहीं बल्कि दौड़ेगी, और जब ओटीटी पे आएगी
तो आपको मन करेगा दो तीन बार इसको ऐसे ही देख लें, है कि नहीं।
बाकी फिल्म में कुछ कमियां जिसपे आप प्रकाश राज डालना चाहें भाई साहब।
एक, एक सेकेंड, हर फिल्म में होती है थोड़ी बहुत यहां वहां, लेकिन इसमें उतनी भी नहीं है जिसके बारे में यहां बात की जाए। ओवरऑल कियारा और कार्तिक के साथ सबसे बड़ा हीरो इस फिल्म का जो है वो है डायरेक्टर साहब Sameer Vidwans. इनका ट्विटर हैंडल भी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है।
इनफैक्ट डिस्क्रिप्शन में भी उनका ट्विटर हैंडल दिया है, जाकर उस पर इनको मैसेज करिए, कॉन्ग्रेचुलेट करिए, बधाई दीजिए और ये रिव्यू भी उन तक जरूर पहुंचाइएगा। शानदार काम किया, क्या बढ़िया एग्जीक्यूशन किया, देख के मजा आ जाएगा।
फिल्म में कहीं भी ऐसा नहीं लगा कि बोर हो रहा है, मोबाइल देख लें, थोड़ा बाहर चले जाएं, टॉयलेट ब्रेक ले लें, ना,
एकदम चिपक के बैठे थे हम लोग स्क्रीन से। और फिल्म का म्यूजिक, इसके बारे में बात नहीं किया तो कंप्लीट नहीं होगी ये वीडियो। धमाल एक नंबर। इसमें कई लोगों का कंट्रीब्यूशन है, मीत ब्रदर्स, अनजान, तनिष्क बागची, मनन भारद्वाज, पायल देव और रोचक कोहली। इन सब के शानदार म्यूजिक के लिए और कंट्रीब्यूशन के लिए जोरदार तालियां बजेंगी थिएटर में, मजा आ गया।
एक सेकंड बउआ, एक नाम तुम भूल रहे हो।
किसका नाम भाई साहब?
अरे अली सेठी, पसूड़ी गाना रिक्रिएट किया ना पिक्चर में। आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही। Screenwala का ये रिव्यू कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। पिक्चर देखने जाने वाले हैं या जा चुके हैं उसके बारे में भी कमेंट जरूर करिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और साथ में कीवी ऐप डाउनलोड करिएगा। एक नंबर ऐप है, जितना पैसा वसूल ये पिक्चर है ना उतनी पैसा वसूल ये ऐप भी है, जहां पर फ्री में रोज रात को 10 बजे हम आपको क्विज खिलाते हैं। लाखों लोगों ने ऐप को डाउनलोड किया है, हजारों लोग डेली खेलते हैं। आप भी फ्री में क्विज खेलिए, कोई एंट्री फीस नहीं है और हजारों रुपए डेली जीतने का आपके पास मौका है। बस कीवी ऐप को डाउनलोड करना और रात को 10 बजे इस ऐप पर आना है। फिलहाल यहां से निकलते हैं, चैनल सब्सक्राइब करके जाना, फेसबुक देखो तो पेज को लाइक करना। Screenwala कैसा लगता है ये हमें जरूर बताना। Thank you for watching.
जल्दी मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।